हेलो एवरिवन स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में आज बना रही हूं मैं तीन समान से बनने वाली एक बहुत थी अच्छी मिठाई जिसे बनाना भी असान और बस तीन समान ही लगेंगे इस मिठाई को बनाने में बीना किसी जंजट के तो चलिए बनाते हैं य तो यह मार्किट में बहुत ही असानी से मिल जाता है तो इसको कोकोनेक पाउडर भी बोलते हैं या इसको इस तरीके से नारियल का बुरादा भी बोल कर लेते हैं तो बहुत ही असानी से ओन लाइन ओफ लाइन या फिर किसी भी जैसे परचून की दुकान होती है उस पर मिल जाता है तो इसको दो से तीन मीडियम फ्लेम पे इस तरीके से मैंने भूना है तो इसमें अच्छी सी खुस्बू आने लगेगी फिर गैस का फ्लेम बंद करके इसको एक प्लेट में निकाल लिया है मैंने तो बहुत ही जटपट वाली मिठाई है तो यहां पर ले रही हूं मैं दूद आदा लीटर के आसपास दूद लिया है मैंने दूद की क्वांटरिटी है जो अपने हिसाब से थोड़ी ज़्यादा कम कर सकते हैं और इसमें डाल देंगे चेनी स्वाद के हिसाब से तो मैंने जीतना एक कप के आसपा सेनारियल का बुरादा लिया था जो उतनी ही चीनी डाल दी है और दूद में अच्छे से उबाल आने देते हैं और यह देखिए दूद अच्छे से उबल गया है और अब इसमें डाल देंगे पाउडर तो इस टाइम ग.,शो बिलकल मीडियम कर लेंगे कि एक दम से शेते चीते आने लगें तो गॉ nicer का फिलेंगे हिए और इसको चलाएंगे इस तरी के से करीब करीब 5 मिंट के लिए तो आप चाहे तो इसको इस तरीके से ऐसे ही रख सकते हैं मैं इसके अंदर थोड़ा कलर आड़ करूंगी तो पहले इसको कंटीनू चलाएंगे इस तरीके से यकीन मानिए दोस्तों यह बहुत ही ज्यादा अच्छी मिठाई है बीना किसी जंचट के तो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ एक चमच घी आप चाहे तो इसमें मावा भी आड़ कर सकते हैं या फिर मलाई वगारे भी आड़ कर सकते हैं तो मेरे पास ना ही मलाई थी और ना ही खोया तो मैंने इसमें एक चमच गी डाल दिया है क्योंकि मिठाई है जो थोड़ी घी वगारे की अच्छी ही लगती है इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा इलाईची पाउर डाला फ्लेवर के लिए अब थोड़ा सा इसमें डाला है मैं और इसको फिल से चलाएंगे 1-2 मिंट लिए अब क्या करेंगे। यह बिल्कुल अच्छे से तियार है तो मैंने इसको बिल्कुल अच्छे से चलाया है 2-3 मिंट के लिए तो अब क्या करेंगे गस का फ्लेम बंद कर लें या इसको एक पलेट में या थाली में इसको साट करने के लिए निकाल लेंगे तो कोई बर्फी वाला ट्रेल ले सकते हैं लेकिन मैंने थाली लिया है इस पे मैंने अच्छे से घी लगा दिया था और यहां पर मैं आदा घंटे के बाद इसको कट करके दिखा रही हूं तो मैं इसको इस तरीके से बर्फी के आकार में ही काड रही हूँ जैसे बर्फी होती है चकोर इस तरीके से और यह बहुत यच्छी से सैट हो जाती है तो मैं आपको एक पीस निकाल कर दिखा रही हूं देही तो आप इस तरीके से जटपट वाली यह नारियल की बर्फी है जो जुरूर से बना कर देखिए बहुत ही ज़्यादा टेश्टी लगती हैं सभी को बहुत ही पसंद आती हैं और तेवारों का सेजन चल रहा है आप इसे 10-15 मिन्ट में इस तरीके से बना कर खा सकते हैं या खिला सकते हैं या कोई महमान आ रहा है इस तरीके से आप जटपट घर पर ही मिठाई बना सकते हैं तो आपको देखकर ही अंदाजा लग रहा होगा कि यह कितनी जादा सोफ्ट है और कितनी अच्छे से बनी है यह अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो नीचे लाइक का बटन है वीडियो को लाइक करें जिनुने चैनल सस्क्राइब ने किया चैनल को भी आपको यह मेरा वीडियो कैसा लगा और कहां से देख रहे हैं मेरा वीडियो और आपको बनाने वाले हैं यह जटपट वाली मिठाई तो यहां पर एक कप नारियल का बुरादा और आदे लेटर दूद से हमारी एक किलो बर्फी बनकर त्यार हो गई है देखे कितनी परिष्ट बने थी सभी को बहुत ही पसंद आई थी आज के वीडियो में इतना ही थैंक्यू